प्यारे दोस्तों आज हम कुछ और नय टांसलेशन के बारे में सीखेंगे तो चलते हैं इस नय टांसलेशन पे और टांसलेशन की गड़ी में अगरे टांसलेशन का हम अनुबाद सीखते हैं तो सबसे पहले हम देख लें, ये कुछ टामसलेशन के वाकिया हमने लिखे हुए है, उसे सच बोलना चाहिए था, चाहिए था, बोल नहीं तका है, उसे जूट नहीं बोलना चाहिए था, उसे सतर्क रहना चाहिए था, उसे इश्यालू नहीं होना चाहिए था, तो ऐसे वाक्यव जो चाहिए था पीण हो रहे हैं इसे भराने के लिए इंगलिस में जो रूल होता है ऐसे वाक्यों से या बोध होता है कि भूत काल में जो कारिव करदय या बादता कि चलते होना था जिसमें करदय था कि आपको ये करना आई था बादता था ये कारे होना था वो पूरा नहीं हुआ वाक्य से वो पूरा नहीं हुआ अर्था अनुचित कारे हुआ जो कारे होना था वो नहीं हुआ इसका अनुवाद जब करते हैं तो होता है subject plus should have चाहिए का स्विरिंग स्टूड और है past participle past participle यानि की verb का third form past participle second structure में होता है subject plus should have been subject plus should have been plus adjective न की past participle adjective third subject plus out to out के साथ two लगा देंगे या ध्याम देंगे out to have plus past participle यानि की वर्ब का third form और fourth नियम है जो रूल है structure है subject plus out to have been out to have been plus noun या adjective या वर्ब में होके noun और adjective आएगा तो आपका बिंजूटी आएगा तो ये इसकी structure है जैसे उससे सच बोलना चाहिए था तो इसका consensus आपने बताया है he इधर देख लेंगे उससे सच बोलना चाहिए था तो इसका हो जाएगा he या see कोई भी रखा जाता है should have जैसा कि हमने बताया है should have spoke speak means होता है सच बोलना तो past participant हो जाएगा spoken the truth सच बोलना चाहिए था तो ये पहले का answer हो गया उससे सतर्क रहना चाहिए था तो he or see should have been cautious ये adjective है इसलिए सतर्क रहना चाहिए था ये third number बन गया आपका गलास से third number का बना दिया है आपने सतर्क रहना चाहिए था उससे जूट नहीं बूलना चाहिए था तो he or see should have been jealous उससे शारू नहीं होना चाहिए था तो इस rule की इस प्रकार के sentence को जो भूत काल में सुरू हुआ और पादता ये कर्तब होने के नातिब वह पूरा मही हो सका तो उसे हम इस structure के अरुसाल हम इसे बनाते हैं अब कुछ वाक्य देख लेते हैं और उसे हम बनाकर practice करते हैं अब इस प्रकार के हलुआत को हम practice करेंगे ताकि जो इस structure हमने सीखा है चाहिए थका वो पूरे हो सके तो आएए शिखते हैं इसका तांसलिसान उसे समय पर आना चाहिए था तो हमने जो आपको structure बताया है इसको बनाने के लिए सबसे पाले हम subject प्लास सुड़ है सुड़ है प्लास वर का थार्ट फर्म कहिए या पाश पार्टी सीख़़ ये structure बनाएंगे या अगर सुड़ के जवाब पे हम आउट लिखते हैं तो आउट के साथ आउट तू लिखना करता है तब आउन है लिख सकते हैं तो फिला हम आउट तू न लिखका सुड़ का ही यूज करेंगे ताकि वीडियो लंबी नहु दूसरा इस लिखते जो लिखता है या subject प्लास सुड़ हैब बिन बिन प्लास अब यहाँ नाउन या एडजेक्टिव आ जाएगा सुड़ हैब बिन नाउन या एडजेक्टिव यह हम लिख देंगे नाउन या एडजेक्टिव तो आप देख रहे हैं सुड़ हैब बिन के साथ नाउन या एडजेक्टिव लिखेंगे और सुड़ हैब के साथ वर्ड का थार्ट फॉन तो एक एक टक्य हम बनाएंगे इधर से देख लेते हैं पारा का अंसेसन हमाना दिया है उससे समय पर आना चाहिए था तो यह हम बना लेंगे He Should Have He should have और आना का स्वेली को था है कम कम का थार्ट साम भी कम होता है तो He should have Come on Time Come on time उससे समय पर आना चाहिए था तुम्हें परिच्छा देनी चाहिए थी तो तुम्हें का हो जाएगा You Should Have You should have देना Given The exam You should have given the exam तुम्हें परिच्छा देनी चाहिए थी थार्ण उससे आज्याकारी होना चाहिए था तो थार्ण का हो जाएगा He Should Have आज्याकारी ये नाउन आपका तो नाउन के लिए आप बिन भी अगा देंगे He should have been Obedient Obedient अब यहाँ वर्ण का थार्ण पर्मना आके बिन आज्याकारी होना चाहिए था उन्हें बिश्वास पात्र होना चाहिए था तो सेम वही पैटर्ण है उन्हें कैस्पिलिंग लिख देंगे They should They should have been They should have बिश्वास पात्र यानि की बिल लग्या फेटफूल फेटफूल तुम्हें उसकी मदद करनी चाहिए थी तो ये हो जाएगा आपका You should Have मदद करना Helped Helped उसकी Him यार कुछ भी लिख दीजिए चलेगा Him या हर तो You should have Help him या हर ये आपका हो गया तुम्हें डॉक्टर से सला लेनी चाहिए थी तो You Should Have Consulted थार्ट वांड केंगे Consulted The Doctor The Doctor डॉक्टर से सला लेनी चाहिए थी उन्हें सस्ती किताबे नहीं पढ़ने चाहिए थी नहीं भी आ गया है इसलिए में नॉट कभी यूज करेंगे उन्हें यानि की तो में तो बढ़ने की अरूपास्टी अरूपास्टिक अरूपास्टी का हो जाएगा एपसेंट यह नालम बढ़न गया है एपसेंट उसे अंम्हेकर सूबिखार करना चाहिए था तो उसे का हो जाएगा ही सूडॱ है गुव accepted third form लगा देंगे accepted the invitation the invitation the invitation he should have accepted the invitation उससे निमंत्रन सुईकार करना चाहिए था he should have accepted the invitation मुझे मुहन को बदाई देनी चाहिए थी मुझे यानि कि I should have concholation concholated हो जाएगा concholated concholated I should have concholated the moment concholated the moment मुझे मुवन को बदाई देनी चाहिए थी तुम्हे मुझे निमंत्री करना चाहिए था तुम्हे यानि कि you should you should have have मुझे निमंत्री करना you should have invited invited you should have invited me मुझे निमंत्री करना चाहिए था you should have invited me उसे गारी पर पत्थर नहीं फेकना चाहिए था लास्ट आया मारा ये उसे he should he shouldn't और जाएगा नहीं he shouldn't have he shouldn't have thrown थोन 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 दो इस्टोन पत्थर इस्टोन और इस्टोन वैन और वैन तो इस प्रकाना बाला ये चाहिए थे किस इसम्स में तांसलेशन बना he should have come on time इसको चाहिए तरां out to have भी लिख सकते है he out to have come on time you should have given the exam you out to have given the exam he should have been an obedient he out to have been obedient they should have been faithful they out to have been faithful तो इस प्रकान हम जहां should का यूज किया है वहां हम देखते हैं कि out to out यानि कि o u g h t out और इसके साथ two का आना अनिवार है out to का भी यूज करके हम कांसलेशन बना सकते हैं याद रखेंगे out के साथ two भी आना अनिवार है तो इस प्रकार ये यूटूब पर ये रहेगा आपका सब्सक्राइब करें ताकि मेरी जिग्यासा बनती रहें जय है